हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं fittig reaction के बारे में। पिछले वीडियो में हमने वुर्ट्ज रिएक्शन के बारे में पढ़ा, वैसे ही सिमिलर मैकेनिज्म होती है fittig reaction की। वुर्ट्ज रिएक्शन में हमने देखा कि अल्काइल हेलाइड के दो मोल हम ले रहे थे और उसके रिएक्शन हम करवा रहे थे सोडियम मेटल के साथ में। किसकी प्रेजेंस में वाली रिएक्शन हो रही थी? ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। वुर्ट्ज रिएक्शन सोडियम मेटल के साथ में रिएक्शन करवाई जाती है ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, और होता क्या है, वहां पर अल्केन बनता है। अब बात आती है कि वुर्ट्ज रिएक्शन और fittig reaction में अंतर क्या है, डिफरेंस क्या है। वुर्ट्ज रिएक्शन में अल्काइल हेलाइड लिया जाता है और fittig reaction में एराइल हेलाइड लिया जाता है। अल्काइल में तो कोई भी अल्काइल ग्रुप हो सकता है, एराइल मतलब एरोमेटिक कंपाउंड लिया जाएगा, एरोमेटिक हेलाइड लिया जाएगा और उसकी रिएक्शन करवाई जाएगी सोडियम मेटल के साथ में ड्राई ईथर की प्रेजेंस में। और होगा क्या, वुर्ट्ज रिएक्शन की तरह वहां पर भी फ्री रेडिकल बनेगा और यहां पर बाइफिनाइल बनता है। अब हम देखते हैं fittig reaction किस प्रकार से कंप्लीट होती है, उसके लिए हमें चलना होगा नेक्स्ट पेज पर। तो देखिए, हमने एराइल हेलाइड के यहां पर दो मोल लिए हैं और उसके रिएक्शन हमने कराई है सोडियम मेटल के साथ में ड्राई ईथर की प्रेजेंस में। यहां पर हम क्या करते हैं, सोडियम मेटल के भी दो मोल लेते हैं और यहां पर होता क्या है, देखिए इस रिएक्शन को मैं इस प्रकार से भी अरेंज कर सकता हूं। ये जो एराइल क्लोराइड है, ये जो क्लोरोबेंजीन है, उसको मैं इस प्रकार से भी लिख सकता हूं। और यहां पर आपने वुर्ट्ज रिएक्शन में देखा होगा, हमने रिएक्शन को इस प्रकार से अरेंज करके उसका प्रोडक्ट बना रहे थे। तो देखो, एक क्लोरोबेंजीन इधर, सोडियम मेटल मैंने बीच में रख दिया है। देखिए हमने इसका दो मोल लिया है तो एक मोल तो ये यूज हो गया और दूसरा मोल मैं क्या करूंगा, इस तरफ यहां पर लिख दूंगा। तो देखिए इस प्रकार से जब आप अरेंज कर लेंगे fittig reaction को, fittig reaction के रिएक्टेंट को, तब होगा क्या, यहां से देखो हमें आसानी से पता लग जाएगा कि हमें क्या प्रोडक्ट बनाना है। ये जो सोडियम है वो इस हेलोजन को लेकर निकल जाएगा, क्योंकि जो सोडियम होता है वो तो मेटल होता है और ये क्लोरीन क्या होता है, ये नॉन मेटल होता है। तो देखिए नॉन मेटल और मेटल क्यों जुड़ते हैं, क्योंकि सोडियम क्या करता है, इलेक्ट्रॉन दे सकता है क्योंकि ये मेटल है। हेलोजन क्या है, नॉन मेटल है तो वो इलेक्ट्रॉन ले सकता है। तो सोडियम यहां से इलेक्ट्रॉन देगा और क्लोरीन ले लेगा, तो ये आपस में बॉन्ड बना लेंगे। और यहां से दो मोल सोडियम हमने इसीलिए लिया क्योंकि देखो इन दोनों को हमें निकालना था। तो यहां से क्या निकल रहा है, दो मोल NaCl यहां से निकल जाएगा। और देखो बचा क्या है, यहां पर अगर आप अच्छे से देखेंगे तो दो बेंजीन आपको जुड़े हुए दिखेंगे, जिनको बोला जाता है बाइफिनाइल। तो यहां से आप क्या बोल सकते हो।
जो fittig reaction है उसमें बाइफिनाइल प्रोडक्ट मिलता है। यहां पर कोई भी एरोमेटिक कंपाउंड हम ले सकते हैं, उसके रिएक्शन हम कराएंगे दो मोल सोडियम मेटल के साथ में ड्राई ईथर की प्रेजेंस में। तब होगा क्या, यहां से Na और यहां पर जो भी हेलोजन होगा, यहां पर ब्रोमीन भी हो सकता है, तो ये NaBr बन जाएगा। दो मोल तो ये बनते हैं और जो भी एरोमेटिक कंपाउंड होता है वो आपस में जुड़ जाते हैं। वुड्स रिएक्शन में क्या होता था, जो भी अल्काइल ग्रुप होता था वो जुड़ जाते थे, तो वहां पर अल्केन बन जाता था, लेकिन यहां पर एरोमेटिक कंपाउंड आपस में जुड़ते हैं। यही डिफरेंस होता है वुड्स रिएक्शन और fittig reaction में। देखिए वुड्स रिएक्शन और fittig reaction में सेम क्या होता है, सोडियम मेटल के साथ में हम रिएक्शन करवाते हैं, ये सेम होता है। ड्राई ईथर लेते हैं, ये भी सेम होता है। डिफरेंस क्या होता है, डिफरेंस ये होता है कि जहां वुड्स रिएक्शन में हम यहां पर अल्काइल हेलाइड लेते थे, वहां पर हम क्या करेंगे, एराइल हेलाइड लेते हैं। इसको बोला जाएगा एराइल हेलाइड। या फिर हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि वहां पर हम अल्काइल ग्रुप लेते थे और यहां पर जो कंपाउंड हम ले रहे हैं वो एरोमेटिक कंपाउंड हम ले रहे हैं। तो यहां पर हम लिख सकते हैं कि fittig reaction में एरोमेटिक कंपाउंड के दो मोल लिए जाते हैं और उसकी रिएक्शन करवाई जाती है सोडियम मेटल के साथ में ड्राई ईथर की प्रेजेंस में। देखिए ड्राई ईथर क्यों लिया जाता है, ईथर को सूखा ही क्यों लिया जाता है, एक्वास ईथर क्यों नहीं लिया जाता। आपने बहुत बार देखा होगा ऐसा आता है एक्वास ईथर और ड्राई ईथर, तो इसमें ड्राई ईथर लिया जाता है, एक्वास नहीं लिया जाता। इसका रीजन मैं आपको बताता हूं। अगर ईथर में पानी होगा, मॉइस्चराइजर होगा, तो वो पानी डायरेक्टली क्या करेगा, इस क्लोरीन को हटा देगा और यहां पर OH को लगा देगा। अगर OH यहां पर लग गया तो देखो फ्री रेडिकल बनेगा ही नहीं, इस रिएक्शन में फ्री रेडिकल बनता है। ये चीज भी आपको ध्यान में होना चाहिए कि fittig reaction में फ्री रेडिकल इंटरमीडिएट बनता है। ये तो होता है इसका शॉर्ट फॉर्म, इस तरीके से अरेंज करके हम इसका प्रोडक्ट बना सकते हैं। अगर आपने वुड्स रिएक्शन का वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत सारे लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछते रहते हैं कि सर आपके कॉन्टेक्ट नंबर, हम आपसे कॉन्टेक्ट कैसे करें, तो देखिए डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हैं, वहां पर मैंने इंस्टाग्राम का लिंक डाल दिया है और टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डाल दिया है, तो वहां से जाके आप मेरे को फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम पे और टेलीग्राम पे आप ज्वाइन हो सकते हो। अगर आपको organic chemistry से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है तो आप मुझे पूछ सकते हो। और डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लीजिए, आपने अगर प्रीवियस videos नहीं देखे हैं नेम रिएक्शन के तो वो भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको fittig reaction आसानी से समझ में आ गई होगी। मैंने बेहतरीन तरीके से fittig reaction को एक्सप्लेन कर दिया है। और अगर फिर भी कोई डाउट आपका रह जाता है fittig reaction से रिलेटेड तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, वहां पे मैं आपको रिप्लाई करके बताऊंगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। हम organic chemistry के शॉर्ट वीडियो भी बनाते हैं तो उनका भी आप मजा ले सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके।